प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के छह नंबर बिल्कुल पक्का करा दूंगा। जी हाँ, आपके board exam में छह नंबर ये बिल्कुल पक्का करा दूंगा आज मैं आपको इस वीडियो देखने के बाद। तो प्यारे बच्चों, ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, खासकर उन बच्चों के लिए जो Class 10th में हैं। वैसे तो जिनके भी Subject में निबंध है, निबंध टॉपिक जिनके भी हिंदी विषय में हो, चाहे वो ट्वेल्थ में हो चाहे जिस क्लास में हो, ये वीडियो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो Class 10th के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्पेशली ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनका board exam एकदम सर पे आ गया है और उसी के आधार पर मैं सबसे ज्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध है जो हर बार पूछे जाते हैं, साल भर में हर साल पूछे जाते हैं, मैं वही वाले एकदम सिलेक्टेड निबंध जो है उनके टॉपिक्स लेकर के आ गया हूं। और न सिर्फ मैं आपको टॉपिक बताऊंगा, बल्कि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा का पूरा निबंध लिखते कैसे हैं उसके बारे में हर चीज बता दूंगा, कि जिससे कि आप निबंध टॉपिक जब भी आए तो उसमें से आप नंबर ना छोड़ के आए। किसी भी कीमत पे पांच से छह नंबर लेकर के ही आना है आपको। ये बहुत ही अच्छा चांस होता है, इतना सारा नंबर जो है आप केवल एक टॉपिक को अच्छे से समझ करके ला सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे से अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। जैसा कि आप लोगों का board exam भी आ गया है, आप लोग बहुत ज्यादा एंजॉय पे ध्यान नहीं दे रहे होंगे, अपनी पढ़ाई लिखाई को अच्छे से ध्यान दे रहे होंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए ही होंगे, जिससे आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं डेली के डेली वीडियोस के माध्यम से। आप हमारे डिस्क्रिप्शन में हमने चैनल का लिंक, जो Telegram का लिंक है उसको भी डाल दिया है और वेबसाइट का जो लिंक है उसको भी डाल दिया है। वहां से जाकर के आप Pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारे सब चीजों का जो भी स्टडी मटेरियल है, तो वहां से आप Pdf वगैरह डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई को अच्छे से कीजिए। और प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे से अपनी पढ़ाई को कैरी ऑन किए होंगे, जिससे कि आप अपने board exam में अच्छे से अच्छा नंबर ला पाएं। चलिए प्यारे बच्चों, ज्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए वीडियो को देखते हैं कि क्या है आगे का पूरा। देखिए क्या लिखा है, बोर्ड परीक्षा कक्षा 10 हिंदी। हिंदी में जो हिंदी व्याकरण में आपका जो निबंध एक टॉपिक है ये छह नंबर का आता है। तो ये छह नंबर जो है कौन कौन से निबंध, प्यारे बच्चों कुछ इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट निबंध होते हैं जो कि आ, हर बार आते ही आते हैं। प्यारे बच्चों देखिए, चार से पांच टॉपिक आपको दिया जाता है board exam में निबंध लिखने के लिए। उन चार से पांच में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना रहता है। तो क्यों ना हम अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट वालों को दो चार पांच को अगर हम देख लें तो उन्हीं में से एक फंस सकता है। तो इसीलिए जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है मैंने केवल उन्हीं को उठाया है और इसी में से आएगा। जो मैं आज आपको बता दूंगा पांच, उसी में से ही आएगा। तो आइए देखते हैं कौन कौन से वो पांच टॉपिक्स हैं जिनमें से निबंध आने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। देखिए जो पहला है वो है विज्ञान के चमत्कार। प्यारे बच्चों, विज्ञान के चमत्कार इस पे जो है कई बार board exam में पूछा जा चुका है निबंध, और इस बार भी इसके आने की बहुत ही ज्यादा चांसेस हैं। तो प्यारे बच्चों, ये जो विज्ञान के चमत्कार ये जो टॉपिक है इसमें से कई बार आता रहा है और आप लोग इसको अच्छे से तैयार करके जाइएगा। आपको मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप निबंध को रट लीजिए, लिखते कैसे हैं उसके तरीके को जान लीजिए, आप खुद ही निबंध लिखना जान जाएंगे। और आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को लिखने का तरीका भी बता दूंगा कि कैसे निबंध लिखते हैं। अगर आपको याद नहीं है फिर भी आप लिख सकते हैं निबंध।
तो प्यारे बच्चों, देखते हैं दूसरा कौन सा टॉपिक है। दूसरा है बेरोजगारी की समस्या। ये जो बेरोजगारी की समस्या जो बढ़ती जा रही है दिन प्रतिदिन, इसके ऊपर आपको लिखना है। उसके अंतर्गत बहुत सारे टॉपिक्स आप बना सकते हैं। मतलब बेरोजगारी की समस्या कैसे उत्पन्न हुई, जनसंख्या के कारण, किसके कारण, सब चीज आपको लिखना रहेगा डीपली में। ये मैं आपको अभी आगे बताऊंगा कि आपको निबंध आखिर लिखना कैसे है, किस तरीके से आप निबंध के जो कीवर्ड्स हैं उन्हीं में से आप छांट छांट के अपने अपने आप से ही बनाते चले जाएंगे, पूरा निबंध आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद प्यारे बच्चों, जो तीसरा टॉपिक है, तीसरा टॉपिक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, यह है पर्यावरण प्रदूषण की समस्या। इसमें आपको प्यारे बच्चों जरूरी नहीं है कि यही कीवर्ड देखने को मिले, इसमें कीवर्ड में थोड़ी बहुत चेंजिंग जरूर आपको मिल सकती है। जैसे कि रहेगा विज्ञान ही, अब विज्ञान में बहुत सारे टॉपिक्स हो सकते हैं, जैसे कि विज्ञान के लाभ, विज्ञान के हानि, विज्ञान के चमत्कार, विज्ञान से रिलेटेड मतलब कि बहुत सारी चीजें। उसी प्रकार से बेरोजगारी भी, उसी प्रकार से पर्यावरण प्रदूषण की समस्या, पर्यावरण प्रदूषण क्या है, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या से कैसे बचे, मतलब ऐसे कीवर्ड चेंज कर करके पूछेगा, लेकिन चीज यही रहेगी। आपको इसी को अच्छे से देखना है। जैसे मैं बताऊंगा लिखने का तरीका, सब कुछ वहां पर वही सेम रहने वाला है। बस आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए, आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाएगा। उसके बाद जो चौथा टॉपिक है प्यारे बच्चों, चौथा क्या है, चौथा है कंप्यूटर। तो जो कंप्यूटर के लाभ, कंप्यूटर के हानि है, इसी तरह से कीवर्ड बदल बदल के आपको पूछेगा क्वेश्चन। उसके बाद जैसे ये कंप्यूटर हो गया, कंप्यूटर से रिलेटेड कैसे निबंध लिखते हैं, ये सब चीज मैं आपको भी आगे बताता हूं। पहले आप देखते जाइए कौन कौन सा टॉपिक से ज्यादा चांसेस रहते हैं निबंध में पूछे जाने के। चौथा हो गया। पांचवा क्या है, वनों का महत्व। प्यारे बच्चों, वैसे तो आने के तो बहुत सारे निबंध हैं, लेकिन जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हैं, जिनमें से अगर आप इन पांच को अगर आप तैयार कर लेते हैं तो इन पांच में से एक आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वहां पर भी चार पांच ऑप्शंस दिए होते हैं, उनमें से केवल एक आपको लिखना रहता है, और इनमें से अगर आपने सबको तैयार कर लिया तो कोई एक न एक तो वहां पर आखिर फंस ही जाएगा। तो देखिए, अब मैं आपको बताता हूं, जैसे कि ये हो गया वनों का महत्व, ये भी निबंध इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा। उसके बाद मैं चलिए मैं आपको आगे बताता हूं कि आखिर लिखते कैसे हैं, ये जो निबंध है इसको लिखने का तरीका क्या है। आज मैं आपको निबंध निबंध याद नहीं कराऊंगा, निबंध आपको रटाऊंगा नहीं, मैं आपको निबंध लिखने का तरीका बता दूंगा, जिससे कि आप खुद में खुद लिख लेंगे, आपको याद भी नहीं रहेगा, फिर भी आप निबंध लिखना जान जाएंगे। चलिए प्यारे बच्चों, देखते हैं निबंध लिखने का जो तरीका है कैसे होता है। मान लीजिए हमने कोई एक टॉपिक उठा लिया इनमें से, सपोज कर लीजिए पहला वाला क्या था, विज्ञान के चमत्कार। विज्ञान के चमत्कार टॉपिक को हमने उठा लिया और उसी को हमको निबंध पे लिखना है। अब निबंध लिखते कैसे हैं, देखिए निबंध लिखने के लिए सबसे पहले आप सबसे पहली हेडिंग बना लीजिए रूपरेखा। ये देखिए पहली हेडिंग जो बनाई है आप रूपरेखा। इस रूपरेखा में क्या लिखेंगे आप, रूपरेखा लिखने के बाद ऐसे जब आप एग्जैक्ट का ऐसे सिंबल करेंगे तो उसके आगे जो है जितनी भी हेडिंग्स आप अपने निबंध में शामिल करेंगे शुरू से लेकर अंत तक पूरा क्रमबद्ध तरीके से रूपरेखा में आप लिखते जाएंगे। रूपरेखा लिख करके तीन चार लाइन आप छोड़ दीजिएगा, उसके बाद आप आगे का पूरा निबंध लिखते चले जाइएगा। रूपरेखा में आप सारी हेडिंग्स को शामिल करते जाइएगा। जैसे कि मान लीजिए उसके बाद की हेडिंग रहेगी प्रस्तावना, तो रूपरेखा में आप प्रस्तावना एक बार लिख लेंगे। उसके आगे हेडिंग रहेगी विज्ञान के लाभ, तो उसके आगे लिख लीजिएगा आप विज्ञान के लाभ। इसी तरीके से रूपरेखा चलती रहेगी आपकी।
तो देखिए जो प्रस्तावना है उसकी सेकंड हेडिंग रहेगी प्रस्तावना। देखिए रूपरेखा और ये प्रस्तावना, ये आप चाहे जो निबंध हो उन्हीं में शामिल कर सकते हैं। ये दो हेडिंग ऐसी हैं जिनको आप सभी निबंधों में शामिल कर सकते हैं। रूपरेखा में आप उसकी हेडिंग्स लिखेंगे और जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में आप एक प्रकार से कह सकते हैं कि उसका इंट्रोडक्शन देना रहेगा कि जिस टॉपिक पे आप निबंध को लिख रहे हैं उसके बारे में आपको समझाना रहेगा, वो क्या है, वो कैसा है, ये कैसे उत्पन्न हुआ, ये सब चीजें। उसके बाद उसके बीच में प्यारे बच्चों आप दो तीन हेडिंग अपने मन से उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी बना सकते हैं उसके बारे में लिखने के लिए। उसके बाद जो सबसे लास्ट की हेडिंग रहती है वो रहती है उपसंहार। मेरा कहने का मतलब ये है कि रूपरेखा, प्रस्तावना, स्टार्टिंग की दो हेडिंग हो गई और लास्ट का उपसंहार, ये तीन हेडिंग जो है हर एक निबंध में कॉमन रहता है। बीच के दो से तीन, बीच के दो या तीन हेडिंग आप अपने मन से बदल के लिख सकते हैं, वो भी आपके टॉपिक के अनुसार कि जो जो भी टॉपिक है आपका। जैसे कि आप विज्ञान पर लिख रहे हैं तो बीच की हेडिंग हमने लिख दिया विज्ञान के लाभ या फिर विज्ञान से लाभ, दूसरी हेडिंग लिख दिया विज्ञान से हानियां। अगर आप लिख रहे होते जनसंख्या पे या फिर आप लिख रहे होते बेरोजगारी पे तो लिख सकते थे बेरोजगारी की समस्या का समाधान, बेरोजगारी की समस्या कहां से उत्पन्न हुई। इस तरीके से आप दो तीन चीजें लिख सकते थे। कहने का मतलब तीन हेडिंग तो आपको परमानेंट मिल गई बनी बनाई, अब बीच की दो हेडिंग आपको बदलना रहेगा, वो बीच की दो हेडिंग आप अपने मन से उस टॉपिक के अकॉर्डिंग चेंज करके लिख सकते हैं। और आप एक बार एकदम नेचुरल तरीके से सोच करके देखिएगा कि जो भी टॉपिक आपको दिया गया है उस टॉपिक से रिलेटेड जितना कुछ भी जानते हैं आप उन सबको शामिल करते हुए चले जाइएगा। जैसे कि आपने प्रस्तावना में उसके इंट्रोडक्शन के रूप में जो भी आया लिख दिए, एकदम लास्ट में आप ध्यान रखिए उपसंहार में उससे रिलेटेड जो चीज सबसे उसका फाइनली रहे, जो उसका एकदम लास्ट का रहे, कंक्लूजन रहे, क्या कंक्लूजन निकला हम सब कुछ करने के बाद, वही होता है उपसंहार में। कहने का मतलब विज्ञान से रिलेटेड जब आपने सब कुछ लिख लिया तो लास्ट में आप लिख देंगे कि विज्ञान एक बहुत ही अच्छा हथियार है आ, मतलब आ, सब चीजों से लड़ने का, लेकिन ये एक बहुत बेकार आ, वो भी बन सकता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि आप उससे लाभ और हानि दोनों चीज को कंक्लूड करके उसका कंक्लूजन निकाल के अपने शब्दों में लिख देंगे कि जैसे कि इंग्लिश में होता है science is a good good servant but a bad master. कहने का मतलब यह एक बहुत ही अच्छा भी है और बहुत बुरा भी है, आप इसका जैसे यूज करेंगे ये आपके लिए ऐसा साबित होगा। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि लास्ट में जो उपसंहार रहता है उसमें आपको पूरा कंक्लूड करके लिखना रहता है। तो ये पांच हेडिंग जो है हो गई, इसमें से आपको मैंने बता दिया दो परमानेंट रहती है, एक ये जो ऊपर की दो परमानेंट, एक लास्ट की परमानेंट, उसके बाद में बीच की आप एक दो चेंज कर सकते हैं। प्यारे बच्चों उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि आप लोग निबंध कैसे लिख सकते हैं। आप लोग हमारे चैनल से लगातार ऐसे पढ़ते रहिए, मेरा विश्वास कीजिए आपको बहुत ही अच्छे से अच्छा नंबर हम लोग दिलवाएंगे आपके board exam में, क्योंकि हम लोग आपके लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, आपके हर एक नंबर हम आपको तैयार करवा रहे हैं धीरे धीरे करके। आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन में जरूर चेकआउट कीजिएगा, हमने वेबसाइट का लिंक और वहां से टेलीग्राम का लिंक, वहां पर सब कुछ हमने डाला हुआ है, वहां जाकर के आप लोग Pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने स्टडी को बहुत ही अच्छे से कैरी ऑन कर सकें। तो प्यारे बच्चों ऐसे ही आप अपनी पढ़ाई को देते रहें टाइम ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि आपका board exam को ज्यादा समय नहीं बचा है। तो प्यारे बच्चों चलिए मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।